Google Sheets logical function category series में आज आप लोगों के सामने रखना चाहूंगा। हमने इफ का कॉन्सेप्ट देखा, नेस्टेड if का कॉन्सेप्ट देखा, हमने इफ्स का कॉन्सेप्ट देखा और जरूरत आ चुकी है अब दो और फंक्शन की, जिसमें हम पहले बात करना चाहेंगे और फंक्शन और उसी के साथ साथ बात करना चाहेंगे AND Function. तो वीडियो लेके चलता हूं आगे और इस और फंक्शन AND Function दोनों को एक्सप्लोर करता हूं एग्जांपल के साथ। इनिशिएटिव लिया है, क्या हुआ? ब्रह्मांड। <laughs> नेस्टेड if और इफ्स फंक्शन के कॉन्सेप्ट के एग्जांपल को देख लेने के बाद अब आपके सामने मैं दो और फंक्शन इंट्रोड्यूस करना चाहूंगा, जिसका नाम है और और दूसरा फंक्शन है AND. पहले इस और और AND की जरूरत क्यों है, इसका इफ के साथ कॉम्बिनेशन करके हम क्या बेनिफिट उठा सकते हैं वो एक्सप्लेन करना चाहता हूं। सबसे पहले बात करेंगे और और AND को पहले डिफाइन करते हैं कि और की जरूरत कब और AND की जरूरत कब। तो यहां पे पहले अगर और को एक्सप्लेन करने की कोशिश करूं तो और के केस में होता है कि यदि आर्गुमेंट जो आप पास करने वाले हैं, जितने भी आर्गुमेंट आप पास करेंगे, मान के चलते हैं चार लॉजिक पास किया आपने, तो अगर चार में से कोई भी एक लॉजिक, कोई भी एक कंडीशन आपका अगर सही है, if any of the argument are true the result is true. चार कंडीशन पास किया आपने, चार में से तीन गलत है लेकिन एक सही है तो भी रिजल्ट ट्रू। और का मतलब होता है अथवा या ईदर this और दैट, है ना। तो if any of the argument are true the result is true, if all of the argument are false then only result is false. मतलब और के केस में जब सारे के सारे कंडीशन गलत होंगे तो ही रिजल्ट फॉल्स आएगा। जैसे कि मेरे पास कंडीशन वन, कंडीशन टू और यहां रिजल्ट की बात अगर मैं करूं और ट्रू पहला और दूसरा ट्रू, पहला ट्रू लेकिन दूसरा फॉल्स, पहला फॉल्स लेकिन दूसरा ट्रू और दोनों ही फॉल्स हो, तो क्या क्या हो सकता है यहां पे आउटपुट वो देखिए। पहला कंडीशन ट्रू और दूसरा कंडीशन ट्रू तो रिजल्ट क्या होगा, ट्रू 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 की बात करेंगे। All of the argument are true the result is true. उसके अलावा ट्रू फॉल्स भी ट्रू होगा, एक तो ट्रू है, फॉल्स ट्रू तब भी ट्रू होगा, दूसरा तो ट्रू है और फॉल्स फॉल्स सिर्फ फॉल्स होगा, ये याद रहे। किसके केस में? और के केस में सारे फॉल्स तो ही result false, otherwise true. But and के केस में ये कहानी बदल जाए। अगर मैं AND के केस की बात करूं तो यहां पे AND के केस में होता है कि जब ये जो AND है थोड़ा सा ज्यादा सख्त होता है in comparison to or. If all of the argument are true then only result is true, otherwise false. जब सारे के सारे कंडीशन ट्रू होंगे तो ही ट्रू, अदरवाइज ये फॉल्स है। यहां पे भी फॉल्स, यहां पे भी फॉल्स और यहां पे भी फॉल्स। एक भी ट्रू होगा तो माफी नहीं है।
यहां पे सारे के सारे कंडीशन ट्रू होने चाहिए तो ही ट्रू। ये तो मैंने दोनों फंक्शन का भी डिफाइन किया है, इससे भी धुंधली धुंधली तस्वीरें होंगी। अब तस्वीरें ज्यादा साफ होगी इस एग्जाम्पल के जरिए। यहां पे हम कहना चाहते हैं कि यदि कस्टमर का जो बिल है वो बीस हजार से ज्यादा हो, साथ के साथ ये जो डिफरेंट प्रोडक्ट है उसकी वैल्यू कितना टेन से ज्यादा हो तो डिस्काउंट मिलना चाहिए थर्टी परसेंट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये कहना चाह रहा है और का केस, दोनों में से कोई एक हो तब भी आप डिस्काउंट दे दोगे। बीस हजार से ज्यादा है बट वो दस से कम है तब भी डिस्काउंट, दस से ज्यादा है डिफरेंट प्रोडक्ट की वैल्यू बट बीस हजार से अमाउंट कम है बिलिंग अमाउंट तो भी थर्टी परसेंट डिस्काउंट। बट दूसरे वाले सिचुएशन में एंड दोनों के दोनों होना चाहिए, बीस हजार से ज्यादा भी होना चाहिए और दस या दस से ज्यादा भी होना चाहिए तो ही डिस्काउंट। अप्लाई करके देखता हूं, कंबाइन तो आपको इफ के साथ ही करना होगा इसको, और या एंड को। क्यों? क्योंकि और फंक्शन या AND Function सिर्फ और सिर्फ आपको क्या बता सकता है कि ये जो रिजल्ट जो आपने पास किया है आर्गुमेंट वो ट्रू है या नहीं है। बट रिजल्ट लाने वाला काम मैनिपुलेशन कैलकुलेशन तो ये कौन कर सकते हैं, वो तो इफ ही करेगा। तो आप पास करेंगे इफ, इफ के सहारे ही रहना होगा हमें। और इफ को क्या चाहिए, लॉजिकल टेस्ट। तो लॉजिकल टेस्ट में हमारे पास कौन है, लॉजिकल टेस्ट है हमारे पास यदि टोटल बिल, बट सीधे यहां नहीं पास करेंगे क्योंकि एक कंडीशन नहीं, यहां अथवा वाला कंडीशन है, यहां लगाएंगे आप और। अब ये जो इफ है आपने उसको कंडीशन तो एक ही दिया ना, और नाम का एक ही फंक्शन है ना, लेकिन और की अपनी पावर है, वो मल्टीपल आर्गुमेंट को सप्लाई कर सकता है। तो आपने पास किया इफ, इफ के अंदर पास किया और सिंगल आर्गुमेंट आपने पास किया है लॉजिकल टेस्ट। अब यहां पे और के लिए कंडीशन आप पास कीजिए, यदि इसकी वैल्यू ग्रेटर देन ट्वेंटी थाउजेंड, पहला कंडीशन सप्लाई, फिर इसकी value greater than equal to ten, bracket बंद, कॉमा, ये इफ के नजर में कंडीशन ट्रू या फॉल्स की बात आ गया ना, इफ के नजर में आपने पास किया और, और यदि ये बात सही हो तो क्या कर दो, total bill minus total bill का थर्टी परसेंट दे दो, नहीं तो कोई डिस्काउंट नहीं। इस तरीके से पास करें। और यहां पे आपके सामने आउटपुट ये रहा, आउटपुट आ गया। फर्क किस बात का है, कहां कहां उसने डिस्काउंट दिखाया, जहां जहां बिलिंग अमाउंट क्या है देख लीजिए आपके सामने बीस हजार से ज्यादा है लेकिन ये नहीं है, तब भी क्या दिक्कत है, तब भी उसको डिस्काउंट, और नो डिस्काउंट उस केस में जब दोनों को दोनों कंडीशन फुलफिल नहीं हुई। अब इस एंड के केस में यहां इफ के साथ ही पास कर देता हूं, लेकिन यहां कहानी आउटपुट के केस में बदल जाएगा। यदि ये ग्रेटर देन फिर से ट्वेंटी थाउजेंड कॉमा फिर ये दूसरा डिफरेंट प्रोडक्ट ये greater than equal to ten bracket बंद, इफ के नजर में एंड एक ही है और ये बात सही है तो total bill minus total bill का थर्टी परसेंट, नहीं तो नो डिस्काउंट, ब्रैकेट बंद और एंटर प्रेस। लेकिन अगर आप आउटपुट को देखेंगे तो दोनों में बहुत फर्क साफ नजर आ रहा है। इसने कहां डिस्काउंट दिया है, सिर्फ वहीं दिया है जहां दोनों क्राइटेरिया फुलफिल हुआ है साहब। ये भी बीस हजार से ज्यादा है और डिफरेंट प्रोडक्ट की वैल्यू भी दस या दस से ज्यादा है, तो ही डिस्काउंट आप दे सकते हैं, अदरवाइज नो डिस्काउंट का ऑप्शन है। तो ये थोड़ा सा सख्त है एंड, और, और थोड़ा सा फ्लेक्सिबल है, मतलब ईदर दिस और दैट का केस है। फर्क आपको साफ नजर आ रहा होगा और में और एंड में क्या होते हैं। और अब मैं एक एग्जाम्पल के जरिए मैं एंड और इफ तीनों को कंबाइन करने की कोशिश करता हूं। अगर इस एग्जाम्पल में आप देखें तो क्रेडिट रेटिंग 1 6 या 6 से ज्यादा हो, पहला कंडीशन ये तो हो ही हो, साथ के साथ बताया गया है कि सेल्स अमाउंट 50,000 से ज्यादा हो, तो ये तो एंड का केस हो गया। लेकिन वहां पे एक और ऐड कर दिया गया है और भी, या तो ये 50,000 से ज्यादा हो, नहीं तो मतलब नीचे वाले में और वाला कंडीशन है, या तो ये या तो ये। दिखने में ये और लग रहा है बट एक्चुअल में ये एंड है। ये एंड का पहला लॉजिक, एंड का ये दूसरा लॉजिक, लेकिन दूसरे लॉजिक में एक और है, या तो ये दूसरा लॉजिक चल जाए, नहीं तो ये नीचे वाला चल जाए। एग्जीक्यूट करके देखें इसको, यहां पे इक्वल टू पहले पास करेंगे इफ, इफ के अंदर पास होगा एंड, क्योंकि ये एंड का ही केस है। क्रेडिट रेटिंग 1 ये रहा, ग्रेटर देन इक्वल टू 6 ये रहा, प्रेस कर दिया जाए कॉमा। अगर मैं पैरेंथेसिस या एंड का बंद कर देता हूं तो इफ के नजर में तो एंड क्लोज हो गया, that means function खत्म हो गया, बट ऐसा आप नहीं चाहते। एंड का जहां पे ये लॉजिकल 2 मांग रहा है आपसे, एंड का लॉजिकल 2 मांग रहा है अब आपसे, तो एंड का ये जो लॉजिकल 2 मांग रहा है, यहां पे आपको क्या पास करना है, यहां पे मैंने ले लिया यदि ये sales amount greater than equal to 50,000 ले लूं, बट यहां पे तो 2 है और भी लगा हुआ है, तो यहां पे लॉजिकल 2 में मैं पास कर देना चाहूंगा और लगा दिया आपने दो कंडीशन, और ये sales amount greater than equal to कितना 50,000, कॉमा ये दूसरा credit rating 2 greater than equal to कितना 2.5, फ्रिज ब्रैकेट बंद, ये भी और का ब्रैकेट बंद, एक और ब्रैकेट बंद, ये एंड का ब्रैकेट बंद, और इफ के नजर में लॉजिकल टेस्ट एक ही हुआ एंड, वो और तो एंड के अंदर समाया हुआ है सारा। अगर कंक्लूजन देखो वो एंड है साहब, वो और नहीं है। एंड का ये लॉजिकल 1 है और एंड का ये लॉजिकल 2 है। कॉमा लगाइए और आगे की बात क्या, अगर है तो एक्सटेंड किया जाएगा इनका क्रेडिट कार्ड का लिमिट, एक्सटेंड क्रेडिट नहीं है तो नो क्रेडिट, ब्रैकेट बंद और एंटर प्रेस। आपके सामने ये रहा आउटपुट, जहां जहां वो दोनों कंडीशन मैच कर रहा होगा उसको एक्सटेंड किया होगा, नहीं तो नो क्रेडिट का ऑप्शन है। बात समझ आ रही है? यहां पे आपने इफ एंड और तीनों को कंबाइन करने की कोशिश किया है इस एग्जांपल के जरिए। साथ के साथ मैंने AND Function में और फंक्शन में आपको फर्क बताने की कोशिश की। उम्मीद करता हूं एंड का कॉन्सेप्ट और का कॉन्सेप्ट ये आपको समझ में आया होगा। कॉम्बिनेशन बेस्ड एग्जांपल जो मैंने कराया आपको इफ एंड और को कंबाइन करके, वो भी समझ में आया होगा। अब आप इसको खुद से एक्सप्लोर करेंगे तो और बेहतर समझ में आएगा। 10 दिन 15 दिन जब तक ये बेसिक्स वाली चीजें आप कर रहे हो तब तक थोड़ी सी दिक्कत तो होगी, पैरेंथेसिस कभी लगेगा, कभी हटेगा, कभी लग जाएगा, पता नहीं चलेगा क्यों हो रहे हैं। तो ये स्टार्टिंग में प्रॉब्लम होती है, इसके लिए घबराने की जरूरत नहीं। और अब मैं आज का वीडियो इस एंडिंग नोट के साथ समाप्त करना चाहता हूं। जिंदगी में जिसने भी कुछ बड़ा किया है वो कभी भी डिसीजन लेने से पहले डरा नहीं होगा।
अगर उसने डिसीजन ले लिया तो भले ही उस वक्त उसका लिया हुआ डिसीजन गलत रहा हो या गलत लगा हो, लेकिन उसने उस लिए हुए गलत फैसले को भी सही प्रूव किया हो। इसलिए नदी के किनारे बैठकर सिर्फ अंदाजा लगा लेना कि गहराई बहुत है, क्यों ना एक बार गहराई में उतर कर देखा जाए, था का अंदाजा खुद ब खुद लग जाए। Thank you for your love and support to Innozant channel. Thank you दिल से।